khatron ke khiladi 14 की शूटिंग शुरू होने के बाद से ही शालीन भनोट काफी चर्चा में हैं। कथित तौर पर शालीन शो में सबसे मजबूत खिलाड़ियों में से एक हैं। उन्हें रोहित शेट्टी ने फाइनलिस्ट भी कहा है। कहा जा रहा है कि उन्हें एक और बड़ा रियलिटी शो मिल गया है। इंडियन आइडल टॉप शो में से एक रहा है और बॉलीवुड लाइफ की रिपोर्ट के मुताबिक शालीन भनोट इस शो में नजर आ सकते हैं। उनसे इंडियन आइडल पंद्रह को होस्ट करने के लिए संपर्क किया गया है। बता दें कि इंडियन आइडल के पिछले सीजन की एंकरिंग हुसैन ने की थी, लेकिन मेकर्स इस साल एक नए चेहरे की तलाश में हैं। शालीन फैंस के भी पसंदीदा रहे हैं, जबकि उन्होंने पहले कोई रियलिटी शो होस्ट नहीं किया है। शालीन भनोट कई टीवी शोज में नजर आ चुके हैं। वहीं इससे पहले एक्टर को सलमान खान के रियलिटी शो बिग बॉस में देखा गया था। इस शो में उन्होंने काफी सुर्खियां बटोरी थी। शालीन फिलहाल khatron ke khiladi की शूटिंग के लिए रोमानिया में हैं और दूसरी तरफ इंडियन आइडल के लिए ऑडिशन हाल ही में शुरू हुए हैं। कहा जा रहा है कि यह शो सितंबर में शुरू होगा। ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या शालीन इंडियन आइडल के लिए हुसैन कुवाजरवाला के बाद नए होस्ट दिखाई देते हैं या नहीं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।